अब तैयारी हम करेंगे स्लोगन के साथ मैं तरुनकुमार शर्मा Lucent 1000 MCQ Part 3 लेकर आया हूँ इसके पहले दो वीडियोज हो चुके हैं आप जाकर उपर आई लिंक पर क्लिक करके वीडियोज को देख सकते हैं So, टाइम डेबल देख लेते हैं सुबह के चार बजे करेंड अफेर्स जो हिंदी और इंग्लिस लेंग्वेज में होती है और साम के चार बजे Lucent 1000 MCQ के अपरवार बात चल रही है Important information है कि 10 में 2020 से हमारे यहाँ पर Modern Indian History की क्लासे शुरू हो जाएगी Actual History की क्लासे शुरू हो जाएगी तो तयार रहिएगा आपको निमंतरन है आपको invitation है हमारे तरफ से Taste of knowledge के तरफ से Channel link दिया गया है यहाँ जाकर आप PDF को download कर सकते हैं यह Telegram link है जो description box में भी आपको नज़र आएगा Lucent 1000 MCQ में आज फिर से हम आगे पढ़ाव आगे बढ़ते हैं दोस्तों एक कोश्चन से स्टार्ट करते हुए 300 कोश्चन तक कवर करेंगे गोईटर डिजीज इस कॉस्ट बाई दा डिफिसेंसिसी ऑफ घेंगा रोग किसकी कमी के वज़ा से होता है यह गोईटर जो आप इसे सतब्हों से ओच लिएट्ड़ेसे वह हो जाता है नेक्स देख लेते हैं विच ग्लाइंवsels इंसूलीन कौन सी ग्रंती इंसूलीन स्तरावित करती है तो कौन सी जो ग्लैन्ड है वह से सक्रेट करती है इनसुलीन को तो इसका करेक्ट पुट बॉल से रिलेटेड है डूरंट कप याद रखना है इपको बंध भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है largest कौन सा है तो आपको पता है लोकून दैम भारत का लाइजस डैम आपको यह बताना है हीरा कुन डैम कोन से सिटी में है लोके ही सबसे लाइस टैम है हाउ मेनी इंडियन लैंग्वेज हैब बिन रिकॉर्गनाइज इन एड सेडियूल देखिए एड सेडियूल की बात की जा रही है और दे कंस्टिडियूशन सम्विधान की आठवी अनुसूची में कितनी भारती भाषाओं को माननेता दी गई है देखिए आज आपको यह भी पता चल जाएगा कि जो सेडियूल है उसमें हमारे जो आप देखो गए कि लैंग्वेज को माननेता दी गई है सान मिला हुआ है तो कितनी लैंग्वेज है जो हमारे इस देख लेते हैं वाट इस दा करेंसी ऑफ चाइना की कौन सी करेंसी है चाइना की करेंसी आपको बतानी है तो चाइना की करेंसी है यूँआन चाइना की करेंसी है यूँआन चाइना की करेंसी है ओके नेक्स देख लेते हैं हूँ इस दा फाउंडर ओफ रेट क्रॉस रेट क्रॉस के संस्थापक कौन है आज ही हमने इसके बार में चर्चा की है तो red cross day आज ही है तो आपको wish करता हूँ red cross के लिए तो red cross के founder कौन है red cross के founder जो है उनका नाम है henry dunant henry dunant okay henry dunant याद रखना है henry dunant आगे देख लेते है what is the disease caused by the hemoglobin deficiency hemoglobin की कमी के कमी से होने वाले रोप कौन सा है अगर hemoglobin body में कमी हो जाए तो कौन सी disease आपको हो जाएगी कौन सी बिमारी हो जाती है तो उसका नाम है anemia anemia hemoglobin के कमी के बज़ा से होता है ये याद रखना है आपको आगे देख लेते हैं who is called India's night angle भारत कोकीला की कौन माने भारत की कोकीला कौन है एक्चली ये इदर हो गया है भारत की कोकीला कौन कहलाती है ठीक है इंडिया की night angle कौन कहलाती है तो इसका correct answer है सरोजनी नाइडू सरोजनी नाइडू को भारत की night angle की रूप में जाना जाता है भारत की कोकीला कहा जाता है who is who started the kutub minar in Delhi किसने बनवानी शुरू की थी देखे स्टार्ट किया गया था तो किसने शुरू किया था यह कुतुबु दिन एबक कुतुबु दिन एबक नहीं इसे बनवाना शुरू किया था next slide के तरह बढ़ते हैं who was the founder of Benaras Hindu University Benaras Hindu University विश्विद्याले के संसापक कौन है बनारस Hindu University विश्विद्याले के संसापक है मदन मोहन मालविया याद रखना है मदन मोहन मालविया बनारस Hindu University जो हम देखते हैं उसके founder है आपको यह बताना है अर्थ शास्थर आर्थ शास्थ्रा के लेखक कौन है आपको पता है लेकर कॉट हैu को जिनको चानक्या क्या भी बोला यह से वह पहले वह पूचा था मैंने आज भी जवाब दे दीजा ऀएज जलदी से बताएए और एक नाम क्या था चानक्या का विवेकानन्द मिमोरियल लोकेटेड विवेकानन्द इसमारक कहां स्थीत है तो विवेकानन जो इसमारक है वो एक्चुली कन्या कुमारी में है कन्या कुमारी साउधन पार्ट ऑफ इंडिया तो कन्या कुमारी में क्या है वो हमारा विवेकानन जो मिमोरियल है वो है रिइस हेट कॉर्टर आफ सार्क को धक्चेह क्यांते हैं लाफ को संसिवी रेंट को पता है कि इसके आउस प्रगोष कहीं यह देश होंगे तो कांटिंग कर लेते हैं टोटल 8 है नाम लिखना शुरू करिएगा important question है ये ठीक है और ये हमिसा के लिए important है इंडिया नमबर 2 में नेपाल नमबर 3 बांगलादेश नमबर 4 स्रीलंका नमबर 5 मालदीव नमबर 6 भूतान नमबर 7 पकिस्तान और नमबर 8 अफगानिस्तान तो ये सारे नाम आपको note down करने है ये सारे important है और मैं जिस टाइम पर करवाता हूँ उससी टाइम पर आपको revision कर लेना चाहिए नहीं तो सिर्फ burden होता है और कुछ नहीं होता है ठीक है था हैंड़ेट एंड़ेट कोशन मैं करवा रहा हूँ उसको बैट के अच्छे तरह से पढ़िया और यह train मैं follow करवा रहा हूँ मैं आपको रटने के लिए नहीं बोल रहा हूँ मैं आपको बोल रहा हूँ एक्जाम में किस तरीके से कोशन बन रहे हैं और किस तरीक प्रसे था आप करेक्शन कर लेना लेकिन मैं कोशिस कर रहा हूँ गलती ना हो ओके बढ़ते हैं वाट इस दे लेंट ऑफ इंडिया स्कोस्ट लाइन भारत की टट रेखा की लंबाई कितनी है तो भारत की जो तर रेखा है कोस्टल ए लाइन जो है इंडिया की उसकी लंबा 292anki यहल। कि मैं तो उसकी लंबाई है 7099516ं। इसकी कोस्टल एरिया की लेंट है को स्टल एरिया मतलब यह समुंद्री वाल एरिया और एलेजिया नहीं समुंद्री वाला एरिया ओके और बढ़ते हैं, which country has the highest production of mica in the world, which में अब्रक, माइका को क्या बोलते हैं, अब्रक का सरवाधिक उत्पादक किस देश में होता है, मनि हमारे कौन से देश में सबसे ज़्यादा, पूरे वर्ल्ड की बात की जा रहे है, सबसे ज़्यादा माइका का production होता है, अब्रक का उत्पादन होता है, तो इसका correct answer है इंडिया, इंडिया में सबसे ज़्यादा माइका का उत्पादन होता है, अब्रक का उत्पादन होता है, who built the grand trunk road, grand trunk road किस ने बनवाया था, तो grand trunk road को बनाने वाले थे शेर्षाह सूरी शेर्षाह सूरी ने ग्रैंट ट्रंक को बनाया था और ये एक ऐसे समराज, मान राजा बने थे ऐसे बाश्चा बने थे जो उमर जब इनकी हो गई थी काफी तब जाके ये राजा पर बैठे थे तब ये जाके समराज बने थे विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है जब विटामिन बी बोड़ी में अगर कमी हो जाए तो उससे बेरी बेरी रोग होता है आपको याद रखना है बेरी बेरी ठीक है बेरी बेरी किस लिए होता है वो आप बताईएगा यह क्या है actually very very जरा मुझे help करिए very very क्या है actually बस आपको बताना है vitamin BD की कमी के बज़ा से तो हो रहा है लेकिन very very actually होता क्या है which disease is caused by vitamin C deficiency vitamin C की कमी से कौन सी बिमारी होती है vitamin C अगर body में कम हो जाए तो उसे scurvy रोग होता है scurvy scurvy होता है scurvy याद रखना है आपको scurvy आगे देख लेते हैं which vitamin do not contain milk दूद में कौन सा vitamin नहीं होता है दूद में बहुत सारे vitamin होता है लेकिन कौन सा vitamin नहीं होता है तो दूद में जो होता है वो कौन सा vitamin नहीं होता है यह पूछा गया है विटामिन की कमी से कौन सा पता है विटामन सा रोग होता है तो इससे कौन सा रोग होता है क्विटामिन दी संब कि विटामिन की कमी से खून का थक्का नहीं जमता कौन सी विटामिन है जिसके बज़ा से जो ब्लट कोटिंग है वो नहीं जमती है तो आपको एंसर दे रहा हूं अगर ये vitamin K कम है आपके body में तो वो जो जहां से blood निकल रहा है वो जगह भरेगी नहीं वहां से bleeding होती ही रहेगी तो ये एक बड़ी problem होती है vitamin K को लेकर ठीक है आई हो आपको clear हुआ होगा तो vitamin K आगे देख लेते हैं which diseases caused by deficiency of vitamin E vitamin E की कमी से कौन सा रोग होता है अगर body में vitamin E कम हो गया है तो उसकी बज़ा से क्या होता है ना बांजपन हो जाता है हिंदी में बांजपन बोलते हैं और English में sterility क्याते हैं इसका मतलब है woman pregnant नहीं हो पाती simple language में तो बांजपन हो जाता है तो sterility क्याते हैं English में तो vitamin E के बज़ा से होता है ठीक है तो याद रखना है आपको what is the chemical name of vitamin C vitamin C का chemical name क्या है रासाइनिक नाम क्या है vitamin C का vitamin C का जो chemical name है वो है आपका ascorbic acid इसका राम है vitamin C का विटामिन C का chemical name क्या है ascorbic acid हिंदी में ascorbic है what are the fat soluble vitamin वशा में घुलंसिल विटामिन कौन सा है वशा में जो fat में easily soluble हो जाता है तो वशा में घुलंसिल fat कौन सा है तो इसका correct answer है a and e a and e जो है वो क्या है fat में soluble होता है विटामिनICH जो है यह विटामिन जो थे fat में पाए जाते हैं what is the chemical name of common salt साधरन नमक का Raacinic क्या है तो आपको पता है उसका साधरन नम का ऐन एं ए सी एल एन ए सी एल ऊंवाली जो इसका है इसका चैज़ रासाइंक नम है मानलब chemical नेम है जो हम लोग खाते हैं सादुरस नमा खा ओला इज्जन्लेमिट नउस्टा लविच्ट सव में है हसाने वाली घास होती है उसकी अंत्रों हो Newbill को संदर्प जान संद्यम्हार नमप ये और है पहले 멍टव्य वाले क्या है तो धावन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द्वन्द् क्या कहते हैं copper and zinc, तामबा और जस्ता, next slide के तरफ बढ़ते हैं, calcium feral is the chemical name of which vitamin, calcium feral किस vitamin का रासाइनिक नाम है, तो calcium feral जो है किस vitamin का रासाइनिक नाम है, तो vitamin D, vitamin D को क्या कहते हैं हम लोग calcium feral, तो इसका chemical name है याद रखना है calcium feral, which part of the eye is donated in the donation, नित्रदान में नित्र के किस भाग का दान किया जाता है, नित्रदान में जब जब आई donation किया जाता है, तो कौन सा पार्ट डोनेट किया जाता है, तो वो होता है आपका cornea, आख की जो अंदर की जो पुतली होते हैं उसको cornea बोलते हैं, यह आई है सपोस्स और इसके अंदर में आप देखोगे, यह अंदर वाला एकदम ब्लैक टाइप का जो होता है ना, वो होता है cornea, cornea को डोनेट किया जाता है, यह याद रहा है, जहां तक मैं सही हूँ, मुझे जहां तक पता है, अगर मुझे से गलती हो रही है तो आप comment box पर बताइए, which vitamin contains cobalt, किस vitamin में cobalt होता है, कौन सा vitamin है, जिसमें cobalt पाया जाता है, तो हो है vitamin B12, vitamin B12, vitamin B12 में क्या होता है, cobalt पाया जाता है, आगे देख लेते हैं, what is a powerhouse of cell, कोशिका का powerhouse किसे कहा जाता है, तो कोशिका का powerhouse होता है, वो mitochondria को कहा जाता है, अब आपने देखा भी होगा, mitochondria, mitochondria क्या कहा जाता है, कोशिका का powerhouse cell कहा जाता है, in which part of our body, our red blood cell formed, लाल रक्त कनिकाओं का निर्मान हमारे शरीर में किस भाग में होता है, तो red bloods, जो sales होता है हमारे body में कहा बनते हैं, तो जो अस्ति मजजा में बनते हैं मतलब bone marrow में बनते हैं, तो आपको याद रखना, अस्ति मजजा मतलब bone marrow, हिंदी में अस्ति मजजजा और इंगलिश में bone marrow, वेन इस नैशनल साइंस डे सेलिबरेटेड रास्ट विज्ञान दिवस कब बनाया जाता है तो 28 फरवरी को रास्ट विज्ञान दिवस मनाया जाता है 28 फरवरी नोट डाउन कर लिजे ठीक है आगे देखते हैं क्वीच इंस्ट्रुमेंट इस तू मेंजर बलड प्रेशर घ्रब्लdays करें जाता है जब व्लड अपने के लिए तो कौन से इंश्टूमेंट का यूज चाहता है वह सीगो मैं जीनियकर सीग्मो मैणोमीटर vision mailing मीरोक फिर से बर आधा हूं स्फीगमो मेनो मीटर आगे देख लेते हैं what is the permanent memory of a computer computer की permanent memory क्या कहलाती है computer की जो permanent memory होती है उसे हम लोग क्या कहते है उसे कहते है Rome है ना Rome कहते है permanent होती है यह आपको पता है बच्चमन में पढ़ा है अपने read only memory आगे देखते हैं in which session did the congress split two into two parties called liberals liberals and extremist okay liberals and extremist में कब divide हो गई थी Congress की दो पाटियां किस अदिवेशन में Congress उदारवादी और उग्रवादी नामक दो दलों में वाजित होगे था मतलब नरम दल और गरम दल आप बोल सकते हो आपको जो अंग्रेजों से रिक्वेस्ट करते थे वह अम लोग पढ़ेंगे हिस्ट्री classes में don't worry तो किस साल डिवाइड हो गया थे यह Congress दो भग में तो यह हुआ था 1907 का एक सेशन चल रहा था तो सूरत में तो सूरत में वह सेशन चल रहा था यहीं पर क्या हुआ था ना कि तोड़ फूड मज़ गई थी हर क्या कर रहे थे सब लोग एक दूसरे को बर बेंच पटका पटकी कर रहे थे थे ठीक है और यहां पर क्या हुआता है कि Congress दो भाग में बढ़ गए नरम दल और गरम दल बाद में जा कि यही 1916 में जाकर फिर मीच्वल हो जाते हैं इन दोरों के बीच में फिर Home Rule लिग जो होता है उसी के बारह में बात की गए लखनो पैक्ट जीसको हम लों कहाते हैं पढ़ेंगे राज राजा प्रथम राज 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 फरस्ट जो चोल वंस के समराज जिके थे तो राज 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 प्रथम चोल ओके आगे देख लेते हैं वेर वाज दा मुगल इंपेरर अकबर बॉन मुगल बास्षामराट अकबर का जनम कहा हुआ था जो मुगल बास्षा थे मुगल समराट थे उनका जनम कहा हुआ था उनका जनम हुआ था अमर कोट का हुआ था अमर कोट में इनका जनम हुआ था अमर कोट में मुगल बास्ष was the 2014 football world cup held 2014 का football wishwood cup कि इस देश में आयोजित हुआ था तो कौन से देश में हुआ था वो हुआ था ब्राजील में तो ब्राजील में ये 2014 में football world cup हुआ था आपने देखा भी होगा आपने enjoy भी किया होगा इस game को in which country was the 2018 football world cup held 2018 का football wishwood cup कि इस देश में में आयोजित हुआ था 2018 में जो football हुआ था वह कौन से country में आयोजित हुआ था वह रूस में रश्या में हुआ था ये भी याद रखना आपको रश्या में football club कब हुआ था 2018 में इसका मतलब 2020 में होने वाला कहां होने वाला comment box में जरह पताईए where did the 2014 commonwealth games take place verse 2014 के commonwealth खेल कहां हुए थे commonwealth कहां हुआ था तो यह हुआ था Glasgow यह कहां यह Scotland में है तो Scotland में एक जगह है जिसका नाम है Glasgow वहां पर हुआ था ठीक है where was the 2015 cricket world cup held verse 2015 का cricket विश्व कप कहां आयोजित हुआ था 2015 में जो world cup हुआ था cricket का वह कहां पर हुआ था वह हुआ था न्यूजिलैंड और ऑस्ट्रेलिया में दो जगह में हुआ था न्यूजिलैंड और ऑस्ट्रेलिया ठीक है और world map देखो के दोनों पास-पास में यह ज़्यादा दूरी नहीं लोग बीच में यहां न्यूजिलैंड यह इंडिया है और यहां न्यूजिलैंड और यह यहां पर आपका न्यूजिलैंड आयाता है आगे बढ़ते हैं who presides over the joint sitting of two houses of parliament संसत के दोनों सद्रों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है आपको पता है यह लोगसभा का जो speaker होता है speaker of लोकसभा, लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वो करता है हिंदी में अध्यक्ष बोलते हैं, इंग्लिश में speaker बोलते है who was the first लोकसभा speaker of India भारत के प्रतम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे तो यह थे G.V. Mavalankar जिनको हम लोक बोलते हैं गणेश वाशुदे मावलंकर बहुत जनको फुल फॉर्म नहीं बता होगा तो अब लिख लीजेगा G.V. Mavalankar थे, इनका फुल फॉर्म था गणेश वाशुदे मावलंकर अंडर विच आर्टिकल ऑफ इंडियन में में माशने लूंःट यहीं पूर्म diva lang which is the world's largest continent, विश्व का सबसे बड़ा महादीब कौन सा है, तो विश्व का सबसे बड़ा महादीब जो है, वो continent है, वो Asia, Asia जो है continent, वो पूरे world का सबसे बड़ा, क्या है, continent है, हैदराबाद is situated on which river, हैदराबाद किस नदी पर बसा है, हेदराबाद कौन से नदी पर बसा हुआ है तो आपको पता है हेदराबाद कहां पर है तो हेदराबाद बसा हुआ है आपका मैक्सिको नदी पर हेदराबाद जो है सॉरी सॉरी मैं हेदराबाद जो है मूसी नदी मूसी बोलकर एक नदी है गलती हो गई मूसी नदी एक मूसी नदी पर हैदराबाद बसा हुआ है नेक्स देख लेते हैं विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है तो इसका correct answer है मैक्सिको मैक्सिको जो है सबसे लार्जेस प्रोड्यूसर है आपका चांदी का मतलब क्या होता है चांदी का मतलब आपको पता ही है नेक्स देख लेते हैं तो विश्व का सबसे बड़ा कौन सा है उत्पादक तो मैक्सिको बता दिया मैंने अब आगे देख लेते हैं Which is the smallest country in the world by area? चेत्रपल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? एरिया के अगर बात की जाए, तो सबसे छोटा देश कौन सा है? तो आपको पता है, वेटिकन सीटी एक है, है ना? वेटिकन सीटी है, यह कहाँ पर है? जरा कमेंट बॉक्स पर बताईए, वेटिकन सीटी जो है, वो सबसे छोटा देश है एरिया के अनुसार. Which two seas connect the Swiss Canal? Swiss Nehar की इन दो सागरों को जोडती है? तो आपको यह पता होगा, कि यह Mediterranean Sea and Red Sea को जोडती है, माने भूमद्य सागर और लाल सागर को connect करने का काम कौन करता है? Swiss Canal. Actually, Swiss Canal के बारे में बताओं, तो Swiss Canal जो है 1869 में बनकर तयार हुआ था, ठीक है? यह बहुत important fact है, क्योंकि इसी टाइम पे गांधी जी का भी जनम हुआ था. और Egypt जो आप नाम जानते हो, Egypt की जो income होती है, वो इसी कैनल से होती है. I hope यह किसी को पता नहीं होगा, यह जिसको इपता होगा, very good. Swiss Canal जो है, वो income का source है Egypt का. मैं आपको अच्छा तरह से देखना, आप clear हो जाएगा आपको. Which two ocean connect the Panama Canal? Panama नहर कींदो महासागरों को जोड़ती है. Panama Canal कींदो महासागरों को जोड़ती है, वो प्रसांत महासागर, माने Pacific Ocean, और उत्री Atlantic, माने Northern Atlantic, ओके North Atlantic जिसको हम लोग बोलते हैं. तो Pacific Ocean और आपका North Atlantic को connect करने का काम कौन करती है, यही करती है, बने पनामा कैनाल. Which is the capital of federal territory, देखे, federal territory की बात की जारी है, of India, दादर और नगर हवेली. भारत के संगेचे, दादर और नगर हवेली की राजधानी कौन सी है, तो इन दोनों की जो राजधानी है, वो है आपका सिल्वासा, सिल्वासा जो है, सिल्वासा जो है, इन दोनों की common capital है, ठीक है, राजधानी है, याद रखना है आपको. राजधानी है, प्रित्वी दिवस कब मनाया जाता है, तो अर्थ डे सेलिबरेट होता है, 22nd April को. 22nd April को, अर्थ डे सेलिबरेट किया जाता है, ये भी याद रखना है आपको, ओके. आगे देख लेते हैं, in which state is the valley of flower, देखे, no doubt करिएगा, valley of flower, फूलो की घाटी, किस राजध में है, फूलो की घाटी कौन से राजध में हैं, तो फूलो की घाटी आपको पता होगा, कि कौन से राजध में हैं, वो है उत्राखंड. उत्राखंड में फूलो की घाटी है, UK में, उत्राखंड में फूलो की घाटी है, which was the capital of the newly formed nation, South Sudan, in the 2011, actually क्या होदा न, 2011 में South Sudan से, मने, Sudan, जो अफरीका में है, वहाँ सर अलग हो गया था, दो पार्ट में डिवाइड हो गया था, सुदान, तो एक South Sudan हो गया, एक North Sudan हो गया, तो इसकी capital क्या है, तो 2011 में 99 में रास्ट दक्षिन सुदान की राजधानी कौन सी है, तो South Sudan की जो राजधानी है, वह है, जूबा, याद रखना है, जूबा, जूबा, जूबा इसकी राजधानी है, याद रहेगा आप लोगों को, जूबा, नहीं याद रहे तो अमिताब प्राइम मिनिस्टर प्रधान मंत्री जो होते हैं, इसके अद्ध्यक्ष कुआ करते हैं, नहीं कंछ अबूल फजल अबूल फजल जो है वो आयने अगवरी के यहाइने कव्यक डिक्त अब आपका यूम। खेल से संस्बंन दिता हैं इस नोन आज देश बंदू देश बंदू के नाम से कौन जाने जाते हैं तो देश बंदू के नाम से जानने वाले हैं उनको बोलते हैं चितरंजन दास को देश बंदू के नाम से जानते हैं यह सब को पता है कि 24 स्पोक्स हैं यह पहले भी बात कर चुका हूं तो 24 स्पोक्स है इंडियन बॉल्डी मैंने अच्छा तरह से डिसकर्स किया है आगे देख लेते हैं which film become the first in India भारत में सबसे पहली आगे पहली फिल्म कौन सी बनी है सबसे पहली फिल्म जो थी अपको याद होगा राजा हरीश चन्द्र राजा हरी छंद्र ना की जाना लेगले वाली फिल्म के बात की कर दाए तो यह थी राजा हरीश चंद्र खरकं सब अगर यहां मैं बोलने वाली लिख देता है तो वह हो जाती है आलमारा सबसे चोटी हड़ी कौन सी होती है सबसे चोटी हड़ी कौन सी होती है पता है आपको तो वह होती है स्टेपीज स्टेपीज जो होती है वह सबसे चोटी हड़ी होती है body के. सबसे इस थोटी बोन होती है, ये कहां होती है, जरह बताइए? कि- सबसे बड़ी हड़ी कॉन सी होती है? तो सबसे बड़ी हड़ी जो होती है, उसको femur बोलते हैं, क्या बोलते हैं? Femur, not fever, फीमर, ये jamg जो होता है न, उसकी हड़ी होती है, थाई लिवल को आप बोल सकते हो जांग जो होता है उसकी हडडी होती है उसी को हम लोग क्या बोलते है Femur भी बोलते है How many muscles are there in the human body मानौ शरीर में कितनी पेशिया होती है तो मानौ शरीर में 639 639 पेशिया होती है मने muscles होते है इतने muscles होते है इतनी रेड बुलर माने आरबीसी का जीवनका लाइफ कितना है तो है 120 दिनों का ये बचवन से हम लोग पढ़ते वह आ रहे हैं 120 डेज का क्या होता है इसका लाइफ टाइम होता है लाइफ साइकल जंग लगने से बचाने के लिए लोहे पर जस्ते की परत चढ़ाने की क्रिया को क्या कहते हैं जब जंग लगने वाला होता है तो उसको बचाने के लिए क्या करते हैं उसका नाम क्या है तो उस परत को हम लोग बोलते हैं आपका जस्ती करण आप हिंदी में बोल सकते हो या इ रख्वनाजेशन इंग्लीश कोब सकते हैं और हिंदी में जस्तिकरण बोल सकते हैं तो की यस्त मानगे बॉलती है हैं और इंग्लिश में लीवर बोलते हैं तो लीवर जो होती है सबसे बड़ी गरंती होती है हुमन बोड़ी में माने सबसे लार्जेस ग्लैंड होती है आगे देख लेते हैं वहीं इंडिया फर्स्ड उयल रिफाइनरी प्लांट लोकेटेड भारत का प्रथम तेल सोधन सयंत्र कहां सापित है तो आपको पता है यह कहां परोगा यह नाम क्या है oil refinery है पता है आपको तो मुंबई में actually नहीं मुंबई से कुछ किलो मिटर दूर समुंदर के वहाँ पर है तो उसका नाम क्या है for which field is the kalinga award given to by UNESCO UNESCO द्वारा कलिंग पुरुसकार किस छेत्र के लिए दिया जाता है कलिंग पुरुसकार कौन से फिल्ड में दिया जाता है तो वो है विज्ञान के छेत्र में साइंस के एरिया में okay science में science में क्या दिया जाता है कलिंग अबॉर्ट दिया जाता है in Hyderabad who build the चार मिनार है Hyderabad में चार मिनार का निर्मान किस ने करवाया था तो निर्मान करवाने वाले थे कुली कुतुब शाहा कुली कुतुब शाहा याद रखना है कुली कुतुब शाहा ने इसको build करवाया था when and where was the resolution of complete independence passed by the Congress Congress द्वारा पूर्ण स्वाधिंता दिवस का स्वाधिंता का परस्ता कब और कहा पारित किया गया था तो आपको यह भी पता है मैंने इंडियन पॉलड़ी में यह भी कवर करवाया है वह था वह था 1929 1929 की लाहूर सेशन जो था लाहूर का जो सेशन था उसमें हुआ था ओके लाहूर के सेशन में यह हुआ था अब आगे देख लेते हैं with whom is the white revolution related स्वेत क्रांती का संबंद किस्से है तो यह मिल्क से related है दूद से related है ठीक है मिल्क से related है वाइट रिविल्यूशन इंडिया भारत का सबसे पुराना चालू रेल इंजन कौन सा है सबसे पुराना उसका नाम था fairy queen क्या नाम था fairy queen fairy queen okay fairy queen अगे देखते हैं गारत में आपाथकाल की प्रतम घोषना कभ वही थी first time emergency इंडिया में announce की गई थी वो थी चीनी आकर्मन चीन का जो आकर्मन हुआ था ना चाइना के तरफ से 26 October 1962 नोट डाउन कर लिजेगा 26 October 1962 1962 याद रखिएगा 1965 में पाकिस्तान के साथ हमारी वार होई थी तो 1962 में क्या हुआ था यह हुआ था विच इस दा फर्स स्टेज इन इंडिया टू बिल्ट ऑन बेसिस ऑफ लैंगवेज भारत में भाशा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन सा था तो भाशा के आधार पर बनने वाला जो था वह था आंध्रा परदेश ओके क्या थ था भाशा के आधार पर लैंगवेज के आधार पर स्टेट बना था पहला आगे देखते हैं भारत पर पहला हमला करने वाला मुस्लिम आकर्मन कारी कौन था सबसे पहले किसने आकर्मन किया था यही पूछ रहा है तो उनका नाम था मोहम्मद बिन कासीम और इन्होंने 1700 मान क्या नाम था मोहम्मद बिन कासीम नोट डाउन करिएगा वरी इंपर्टिन कोशन वाज अबस्डर ऑफ से लुकस हूं कम टू दा कोड ऑफ चंद्रगुप्त मौर रहा से लुकस का राजदूत जो चंद्रगुप्त मौर के दरबार में आया वह कौन था से लुकस का से लुकस ने इसे भेज आता ठिक है और इनकी किताब थी उस किताब का नाम बताई का यह को वर इई देना है स्रिलंका का पुराना नाम क्या है माने पुराना नाम जो है स्रिलंका को वो क्या था उसका नाम पुराना था शीलॉण क्या नाम था शीलॉण शीलॉण इसका पुराना नाम हुआ करता था कि हूँ डिसकवर्ड विटामिंस भी खोच किसने की देखें सिर्फ की खोच की गई है तो यह थे फंग क्या नाम था फंग के फंग जो थे फंग जो थे उन्होंने विटामिंस की खोच की ती यद रख्ना है whose alloy is stainless steel stainless steel किसकी मिश्रधातू होती है तो stainless steel किसकी मिश्रधातू होती है तो आपको ये पता होगा iron, chromium and nickel तीन चीज़ होती है उसको stainless steel की मिश्रधातू होते है alloy होते है stainless steel के तो क्या-क्या होते है जिसे मिलकर बना होता है stainless steel iron, chromium and nickel याद रख लेना है आईरन, क्रोमियम एंड निकल, नोट डाउन कर लिजेगा, आगे बढ़ते हैं, whose alloy is bronze, कासा किसकी मिश्रिधातू होती है, तो कासा जो होता है, वो आपकी copper and teen की मिश्रिधातू होती है, when did Swami Vivekanand address the world religions conference in Chicago, Swami Vivekanand ने शिकागो में हुए विश्व धर्म सम्मेलन को कब संबोधित किया था, तो उन्होंने कब संबोधित किया था, ये भी बताना है आपको, तो इसका correct answer मैं बता देता हूँ, 1893, 1893 में इन्होंने क्या किया था, शिकागो में जो सम्मेलन था, विश्व धर्म सम्मेलन, माने religious जो conference था, उसको अटेंड किया था, इन्होंने, ओके, आगे देखते हैं, तो ये है 21 जून, 21 जून को क्या होता है, दिन सबसे बड़ा होता है, और राते सबसे छोड़ी होती है, 21 जून को क्या होता है, दिन सबसे बड़ा होता है, इसलिए हम लोग क्या करते है, योगा डे मनाते हैं, तो इसका background भी समझ में आगी है, योगा डे क्यों मना आ जाता है, क्योंकि sun rays direct आती है, यहाँ पर, जोग्राफी करूंगा तब बताऊंगा मैं पूरा detail में, लेकिन अभी आपको बताना है, आपको मेरी मदद करनी है, आप अपनी मदद नहीं कर रहे हैं, आप मेरी मदद कर रहे हैं, समझ लिए, तो आप इतना तो कर दी सकते हैं, मेरी मदद, where did महत्मा गांधी, बुद्ध, give his first sermon, महत्मा बुद्ध ने अपना पहला उबदेश कहां दिया था, तो आपको पता है, वो पहला उबदेश देने वाले थे सारनात में, महत्मा बुद्ध ने अपना पहला उबदेश कहां दिया था, सारनात में दिया था, है ना, सारनात मे विच लीडर डाइड ऑफ लाठी चार्ज डूरिंग दा साइमन कमीशन बॉइकॉट साइमन कमीशन के बहिशकार के दौरान लाठी चार्ज से किस नेता के मृत्ति हो गया था और यह साइमन कमीशन दा विरोध कर रहे थे गो साइमन तो इसके बारे में बताया भी था पॉलि तो शुमिक्ट से बढ़लने जरा बताइए क्या था है वटीजां जरुल के नेम अब था कंप्यूटर का क्या नाम है पहले सूपर कंपूड़ का क्या ने पहले नाम र announcements अट सिद्दार्त क्या चिंग्स को बिना रोग व्द्दार्त हो पहले शुपर कंपूड पहले इन विच बुक इस गायत्री मंत्रा में में तो आपको बता है वह है रिगवेद में गायत्री मंत्र के बारे में बताया गया था तो यह पता होगा तो वह है आपका जो जो चोटी आथ जिसको बोलते हैं तो वहां पर क्या होती है नहीं कि छोटी आथ प्रतिबादन किस ने किया था लौ फिर टी तो आपको यह पता होगा इसका नाम है ग्रेगोर मेंडल ग्रेगोर मेंडल जो थे इन्होंने यह क्या किया था अनुवान शिक्ता मने लौ फिरिडी का प्रपंड किया था तो नियम प्रतिबादन किस ने किया था अनुवान शिक्ता का तो नाम था ग्रेगोर मेंडल जो नाइन क्लास के बुक्स में भी आप बोलते हैं कॉपर सबसे पहले कॉपर यूज किया गया था कि अच्छा यह बताएगा जो मारा तो फर्स यूज किया गया था कॉपर लेकिन हरपा सिवलाइजेशन एक ऐसा दोर था हरपा युग उस समय उन लोग कौन से जो मैटल थे उससे परिचित नहीं थे उन लोग जानते ही नहीं थे उस मैटल के बारे में कर्मेंट वक्सर बताईए और वाट प्रिंसिपल ड़स दा बॉल पेन वर्क बॉल पेन के सिध्धान पर काम क करता है सर्फेस पर तो ही वह काम करता है हवा में थोड़ी काम करेगा तो उसी प्रिंसिपल से काम करता आप टच करेंगे जब लिखना शुरू करेंगे मने मुव्मेंट्स करेंगे तब ही होगा वह भी टच करके रेशम के कीड़े किस व्रिक्ष की कोमल पत्तियों पर पाले जाते हैं और आपको यह पता होगा उनके लारवा से यह बनता है रेशम वट ऑट इस खेत्री फेमस फ ऑर इन राजयस्तान और लुपर कि जो मा प्र को पर माइन काम की ऑई क्वाणि कहान है राधानिथ लिए पेभूसर्गे लैरे इस प्रित्वी के सबसे नजदी ग्रह कौन सा है तो यह आपको पता होगा सबसे चोटा कौन सा है मानने सबसे नज्दीक ऊण सा है मरकरी उसके बाद आ वीनस और मुद अर्प के बाद है अर्थ ओर्फ के बाद है कि आप बठाईएगा करमेंट बॉक्स पर कौन अ क्योंकि जो रफिंग, तो यह जो आपको कैसा लगा अगर पसंद आया तो like करिएगा जादा से जादा शेयर करिए दूसरों की मदद किया करिए comment box पर comment दीजे जो आज इतने सारे question बूचे गए हैं और पहले जितने भी लोग question का answer दे रहे हैं बहुत अच्छे मेरे तरफ से हमेशा support है और जो नहीं विदर है उनको भी support है ऐसा नहीं है कि मैं support नहीं दूँगा और जो भी session में start करूँगा कभी भी हमेशा आप लोगों का welcome रहेगा उसमें किसी भी जगा में हो ठीक है तो comment box पर जबूद comment दीजे बहुत ज़ूड गए हैं और बहुत ज़न अभी बाकी है तो क्या इंतजार कर रहे हैं वो लोग क्यों इंतजार करें मुझे समझ में नहीं आ रहा है चलिए इंतजार करना बंद करिए अब जुड़ना शुरू करिए और answer देना शुरू करिए PDF की link description box में दी गई है जाके PDF को हमारे टेलिग्राम चैनल से डाउनलोड कर लिजे चैनल को सब्सक्राइब में के तो चैनल को सब्सक्राइब करके यह होता है बेल आइकन बेल आइकन को प्रेस करना न भूले मिलते हैं सुभा के चार बजे करेंट अफेस के साथ और दस तरी की डेट मत बूलिएगा invitation है कोई ना नहीं करते है invitation को thank you